रूंटा जी मुझे बताईए आप एक बैंकर है होम लोन के जो रेट से इंट्रेस रेट वो इतने बढ़ गए आप मुझे बताईए हमारे आईबेएन लोकमत के जो विवर से उनको आप क्या सलाय देंगे कि इस मुसीबत का मुकाबला वो कैसे करें खैर इसमें तो दो तरीके के लोग हैं एक तो जिनका ओलरड़ी लोन है और जिनकी रेट बढ़ने के वज़े से EMI बढ़ गई है और दूसरा वो जो अब लेने का सोच रहे हैं तो ये तो सही है कि एक निम्ले मद्यम वर्ग या मद्यम वर्ग के लिए आज घर खरीदना बंबई में खास करके बहुत ही मुश्किल है अब जरहा सवाल उन लोगों का जिन लोगों ने अलरड़ी ले रखा है तो उसमें सबसे पहली चीज उनको ये देखनी चाहिए कि ऐसा कई बार होता है कि बैंकें आपके लिए रेट बढ़ा देती है लेकिन नए कंजूमर के लिए रेट कम होती है तो जरह आप थोड़ी सी साफधानी रखेंगे तो और अगर आपका रीपेमेंट ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा रहा है तो आपको भी उस कम रेट का बेनिफिट मिल सकता है और अगर आपकी एक्जिस्टिंग बैंक नहीं देती है तो आप दूसरी बैंक के पास जाने की कोशिश करिए दूसरी बात अगर आपके पास कुछ पैसा है और वो मुश्किल होता है लेकिन अगर कोई सेविंग्स है या आपने फिक्स्ट इंट्रेस रेट में फिक्स्ट डिपॉजिट में अगर रख रखा है तो अब एक ऐसा समय आ गया है कि आप सोचिए उसको यूज करने के लिए एक कंटिंजनसी रखने के बाद लोन प्री पेमेंट करने का पार्शेली काकि आपकी एमाइ न बढ़े क्योंकि जो ब्याजदर आपकी लोन पे लग रही है वो इतनी हाई है उतनी रेट आपको अपने जो सला दी उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया